Welcome to this channel. MBBS के बाद ये गलती बिल्कुल नहीं करना है। MBBS के बाद आपको डेफिनेटली आपको प्रिपेयर करना होगा नीट पीजी के लिए। अभी नीट पीजी प्रिपेयर करने के लिए आपको अलग-अलग रास्ते से आप जा सकते हैं। सबसे पहले क्या है, आपका MBBS हो गया। MBBS के बाद अगर इफ़ कोई बॉन्ड है तो आपको बॉन्ड सर्विस कंप्लीट कर लेना होगा। बॉन्ड सर्विस करने के बाद आपको आइदर आप क्या कर सकते हैं, नीट पीजी के लिए प्रिपरेशन करना शुरू कर सकते हैं और आइदर आप गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन करने का मतलब ये है कि आपको एक साल के बाद टेन परसेंट मार्क्स आपको दिया जाएगा, ट्वेंटी परसेंट मार्क दो साल के बाद, अगर तीन साल आपका गवर्नमेंट जॉब हो गए तो थर्टी परसेंट मार्क्स आपको ऐड किया जाएगा। जो मार्क्स आप ऑल इंडिया नीट पीजी में सिक्योर करेंगे इसका थर्टी परसेंट मार्क्स आपको मिलेगा। अगर आप all India means all India fifty percent quota के लिए आप देख रहे हैं या फिर नीट पीजी का आप डायरेक्टली देख रहे हैं तो आपको एक्चुअली देखेंगे आपके पास सबसे ज़्यादा जो सीट रहेगा ऑल इंडिया फिफ्टी परसेंट कोटा सीट रहेगा, क्योंकि स्टेट कोटा में जो सीट रहेगा एक्चुअली जो स्टू-, जो स्टूडेंट MBBS के बाद स्टेट में ज्वाइन किए हैं उसका जो मार्क्स थर्टी परसेंट ऐड हो जाएगा, इसके बाद आपको स्टेट कोटा में सीट मिलना थोड़ा मुश्किल होगा। तो आपको प्रिपेयर करना है कि आप टारगेट करेंगे fifty percent all India seat या फिर आपको स्टेट कोटा का सीट टारगेट करना है, क्योंकि जो थर्टी परसेंट स्टूडेंट होगा, जो स्टूडेंट होगा जिसके पास थर्टी परसेंट एडेड मार्क्स होगा वो ऑल इंडिया नीट पीजी में भी टू फिफ्टी परसेंट सीट में भी जाएगा, प्लस इसका जो थर्टी परसेंट मार्क्स है उसी से वो आपका स्टेट कोटा भी करेगा। तो इसके पास दो ऑप्शन रहेगा। स्टेट कोटा में इसका चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि थर्टी परसेंट मार्क्स इसका एडेड रहेगा। तो बहुत लोग अलग-अलग रास्ता चुनते हैं, तो आपको डिसाइड कर लेना है कि आपको कौन सा रोड में जाना है। इधर आप गवर्नमेंट जॉब, जॉब के थ्रू जाना चाहते हैं या फिर आपको ऑल इंडिया डायरेक्टली आप फिफ्टी परसेंट सीट को टारगेट करके आप जाना चाहते हैं। इसके बाद आपको आइदर स्टेट कोटा में आपको सीट मिला या फिर ऑल इंडिया फिफ्टी परसेंट सीट मिला, आप पीजी कर लिए। पीजी करने के बाद फिर से आपको बॉन्ड करना पड़ेगा। बॉन्ड सर्विस खत्म होने के बाद आपको अगर हायर स्टडीज़ के करना है तो नीट एसएस के लिए आपको तैयार करना है, नहीं तो आपको कोई जॉब ढूंढना है और आपको एज ए सीनियर रेसिडेंट और एपी से आपको अपग्रेड होते रहना है मेडिकल कॉलेज में। ये बेसिक फार्मूला है। लेकिन अगर आप गलती करेंगे कि आप डिसाइड नहीं कर पा रहे कौन सा रूट से आप जाना चाहते हैं, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप पहले से डिसाइड कर लीजिए आपको करना क्या है, क्योंकि अगर आप इधर में आके फिर इधर जाम कर रहे हैं, इधर, इधर से फिर इधर जाम कर रहे हैं, तो फिर आपको दिक्कत होगा। इसीलिए आप पहले डिसाइड कर लीजिए आपका रोड मैप क्या होगा, वो पहले डिसाइड कर लीजिए कि आपको जॉब के थ्रू आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लेके आपको पीजी करना है स्टेट कोटा से, या फिर आपको ऑल इंडिया फिफ्टी परसेंट कोटा से करना है। क्योंकि एक बात हम बोलेंगे, आप फिफ्टी परसेंट सीट को टारगेट कीजिए और स्टेट कोटा से सीट को टारगेट कीजिए, इसमें कोई डिफरेंस इसलिए नहीं होता है क्योंकि ये जो पोस्ट पीजी बॉन्ड है ना, ये पोस्ट पीजी बॉन्ड आपको आप ऑल इंडिया कोटा से आपको पीजी कर रहे हैं या फिर स्टेट कोटा से थर्टी परसेंट लेके आप पीजी कर रहे हैं, इसको कोई डिफरेंस नहीं करते, आपको बॉन्ड हर किसी को करना होता है। ये गलतियां हैं, हमको लगता है जो ऑल इंडिया से आपका पीजी कर रहे हैं उसका बॉन्ड नहीं होना चाहिए। ओवरऑल जो भी है जैसा भी है, अभी फ़िलहाल दोनों के लिए सेम बॉन्ड है, तो डेफिनेटली आप, आप अगर थर्टी परसेंट मार्क्स लेके आते हैं, टाइम थोड़ा आपको जाएगा, लेकिन आपका जो सीट है डिजरेबल सीट मिलने में आपको बहुत आसानी हो जाता है। इसीलिए बहुत सारा आप देखेंगे गवर्नमेंट जॉब को ज्वाइन करने के लिए बहुत ज़्यादा इंक्लिनेशन है ताकि थर्टी परसेंट मार्क्स मिल जाए, क्योंकि थर्टी परसेंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप फोर हंड्रेड मार्क्स भी अगर लाते हैं तो इसका आप सोच रहे हैं थर्टी परसेंट मार्क्स आपको ऐड हो जाएगा, वन ट्वेंटी मार्क्स आपको ऐड हो जाएगा। तो डेफिनेटली ये बहुत बेनिफिट देता है स्टेट कोटा के थ्रू आपको पीजी करने के लिए। इसीलिए आप डिसाइड कर लीजिए कि अगर आपको लगता है कि आपके काबिलियत है और आप फिफ्टी परसेंट कोटा सीट से आप उठा लेंगे तो डेफिनेटली इसके लिए प्रिपेयर कीजिए, और अदरवाइज आप गवर्नमेंट जॉब के थ्रू थर्टी परसेंट लेके मार्क्स लेके आप स्टेट कोटा से सीट उठाइए और पीजी कीजिए, बॉन्ड कीजिए और देश को सर्व करते रहिए। Thank you, thank you so much.